सवाल नम्ब एक है, श्री राम लक्ष्मन वसीता सहित वनवास के लिए किस वेश में गये थे? आपका ओप्षन है, A. साधु वेश, B. वनवासी वेश, C. तपस्वी वेश, D. राजसी वेश आपका सही ओप्षन है, C. तपस्वी वेश, सवाल नम्ब दो है, लक्ष्मन जी के माता का क्या नाम था? आपका ओप्षन है, A. सुमित्रा, B. केके, C. कौशल्या, D. मंत्रा आपका सही ओप्षन है, A. सुमित्रा, सवाल नम्ब दो है, राम को वनवास वेशने के लिए राजा दश्रत की किस पत्नी ने कहा था? आपका ओप्षन है, A. सुमित्रा, B. केके, C. कौशल्या, D. मंत्रा आपका सही ओप्षन है, B. केके, C. सवाल नम्ब चार है, इनमें से सती किसे कहा है? आपका ओप्षन है, A. अहिल्या, B. मंदोदर्री, C. सुलोचना, D. उर्मिला आपका सही ओप्षन है, C. सुलोचना, सवाल नम्ब पांच है, वनवास जाते समय सीता जी की आयू कितनी थी? आपका ओप्षन है, A. पंद्रा वर्ष, B. अठारा वर्ष, C. बीस वर्ष, D. सत्रा वर्ष आपका सही ओप्षन है, B. अठारा वर्ष, सवाल नम्ब चार है, श्री राम और भरत का मिलाब कहां हुआ था? आपका ओप्षन है, A. अयोध्या में, B. किश्किन्धा में, C. चित्रकूट में, D. लनका में आपका सही ओप्षन है, C. चित्रकूट में, सवाल नम्ब साथ है, इनमें से किस पतिवरता की अगनी परीक्षा ली गई थी? आपका ओप्षन है, A. अहिल्या, B. सीता, C. रूमा, D. सती आपका सही ओप्षन है, B. सीता, सवाल नम्ब साथ है, भगवान शिव की कितनी पुत्रियां थी? आपका ओप्षन है, A. चार, B. तीन, C. पांच, D. एक आपका सही ओप्षन है, C. पांच, सवाल नम्ब नौ है, रावन से पहले लनका का राजा कौन था? आपका ओप्षन है, A. माल्यवान, B. कुबेर, C. इंद्र, D. सुमाली आपका सही ओप्षन है, B. कुबेर, सवाल नम्ब दस है, जटायू किसके हाथों मारा गया था? आपका ओप्षन है, A. श्री राम, B. संपती, C. रावन, D. बाली आपका सही ओप्षन है, C. रावन